हेलो दोस्तों, welcome to Being Bakardast। आज मैं आपको मिलाऊँगा bollywood prasad से। इनका पूरा खानदान bollywood का इतना दीवाना है कि इनकी पैदाइश भी एक मूवी थिएटर में हुई है। और आपको इस बात के लिए मैं पहले ही सावधान कर दूँ कि आज बाकी सब लोगों को देख देख के ये cookery video banane की कोशिश कर रहे हैं। आइए देखते हैं। मैं साला विजय विजय दीनानाथ चौहान आई। अरे लेकिन कहाँ गई मेरी बीवी kangana, ये रही।
क्या किस्मत है मेरी। ये है bollywood prasad और इनको है bollywood का बुखार और मैं हूँ उनकी wife kangana। वहाँ पे वो kangana जान ले रही है और यहाँ पर मैं। <laughs> एक तो ना तुम ये अपनी bollywood का बुखार थोड़ा कम करो। तुम जो जो डायलॉग बोलते हैं ना वो हमारे दादा दादी के टाइम में बोला करते थे। ऐसे बात करते हो जैसे bollywood के साथ हैश और गांजा बैठ के पी रहे हो। उप्स, मैंने जब बोला कि गांजा मतलब पतली सिगरेट और जब बोला हैश तो मोटी सिगरेट, और मैं जमाने को उल्लू समझती हूँ।
इतना सन्नाटा क्यों है भाई?
यहाँ मैं छाती पीट पीट के बोल रही हूँ और तुम्हें सन्नाटा नजर आ रहा है। हाँ, कान में समोसा डाल दिया है क्या?
kangana डार्लिंग, बकवास मत करो। अब हम शेफुद्दीन बन गए हैं और सिर पे लगाने के लिए हमने कैपुद्दीन भी मंगवाई है। अगर पूरी दुनिया कुकरी शोज बना रही है, cooking videos बना रही है, तो अब हम भी बनाएँगे। <laughs> अब हम खाना बनाएँगे। क्या बनाएँगे ये अभी सोचा नहीं है, लेकिन हम जरूर खाना बनाएँगे। पहले चलो प्याज काटते।
अरे क्या बना रहे हो, कुछ सोचा है क्या? बिना सोचे समझे कोई कर, काम करता है क्या?
माँ कसम, अगर जिंदगी में सोच समझ के काम किए होते तो आज तुम्हारे साथ खड़ा होता।
अच्छा हाँ, पहले तो मेरे पीछे ऐसे घूमते थे जैसे बस के पीछे कुत्ता।
वो तो बाद में बात समझ में आई कि कुत्ते का काम गाड़ी के पीछे दौड़ना है, उसको बैठ के उसे ड्राइव करना नहीं।
अरे अरे क्या हुआ, क्या हुआ?
प्याज काटने की वजह से आँखों में आँसू आ रहे हैं। एक काम करो, प्याज तुम ही काट दो। तुम्हारी जैसी हरकतें हैं ना, तुम तो प्याज की आँखों से भी आँसू निकलवा दोगी।
भाड़ में जाओ तुम, मैं तो चली वीडियो banane।
देखिए, ये है हमारा घर और आप है हमारे किचन में। यहाँ देखिए, हमने हमारे किचन में कितना अच्छा लैमिनेट लगाया है और कुछ बर्तन धुले नहीं है क्योंकि हमारी बाई आज नहीं आई थी।
ओ हिंदी सीरियल वाली गोपी बहू, जरा यहाँ पे आ जाओ, रसोड़े में मैं हूँ।
अरे कमीने इंसान, बाई से याद आया कि उसने छुट्टी मारी है, तो मैंने उसे फोन किया और पूछा कि क्यों नहीं आई, तो मुझे पता पड़ा कि वो गांव गई है और उसने बताया कि Insta पे अपडेट किया है और साथ ने लाइक किया है और कमेंट मिस you भी दिया है।
कंगू भाई क्या इंसान नहीं होते?
निकालू तुम्हारी इंसानियत, झाड़ू कहाँ है मेरी?
अरे नहीं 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 नहीं, अरे तुम गलत समझ रही हो, गलत समझ रही हो। अरे वो तुम्हारा इंस्टाग्राम अकाउंट है, ये सोच के मैंने कमेंट कर दिया था। हाँ, वो बर्तन पड़े रहते हैं ना, तुम मिस करोगी ना, मिस करोगी ना, इसीलिए इसीलिए।
वाह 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 वाह, शरीफों के शक्ति कपूर, हाँ मासूमों के गुलशन ग्रोवर। हाँ अब ये बताओ, कोई डेट दिया है क्या उसने?
तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिलते रही है जज साहिबा, कभी इंसाफ नहीं मिला।
अरे गरीबों के सनी देओल, उसका ढाई किलो का हाथ है और तुम तो ढाई सौ ग्राम के दूध से टकरा के गिर गए थे और तुम्हारी इस कोरोना काल में तो हम हॉस्पिटल भी नहीं लेके गए, सारे हड्डियों को फेविकोल से जोड़ना पड़ा हमको। इनको ऐसा वैसा नहीं समझना, ये बहुत सारे फिल्मों में काम किया है। आ, आपने देखा होगा ना, वो जो दूर जाती हुई नाव में, नाव से छलांग लगाता हुआ इंसान और पचास हजार की भीड़ में ना दिखने वाला इंसान, ये सारे रोल किए हैं उन्होंने। और बीस बाईस किलोमीटर दूर से आप देखो ना, शाहरुख, शाहरुख खान और उनमें कोई अंतर नहीं है। अरे अंडा फोड़ दिया, दो ही बचे थे, बालों में लगाना था मुझे।
जानी, देखा इनका चमत्कार, इनके खौफ की वजह से अंडा भी वापस जुड़ गया। सच बताता हूँ आपको, एक बार हमने डेयरी फार्म खरीदा था, मैडम की खुद दूध दोहने की इच्छा हुई, वहां पे जाके दो घंटे दूध दोहने के बाद भी जानी सिर्फ एक कटोरी दूध निकला। जब मैंने पूछा इतना कम दूध क्यों, तो बैल खुद बोला कि दो चम्मच, दो कटोरी, एक कटोरी जो भी दिया है पूरी मेहनत से दिया है साहब, वैसे तो मैं बैल हूँ। मैडम से बोल दीजिए अगली बार दूध दोहना है तो गाय का ही दुहे।
बकवास कर लो अपनी, मैं तो जा रही हूँ।
चलो गई तूफान। कभी आपने नोटिस किया है दुनिया के सारे तूफानों के नाम महिलाओं के ऊपर ही हैं? मुझे बताइए, आज तक किसी तूफान का नाम आपने रमेश, गिरीश, अनिल, राजू ऐसा सुना है क्या? नाम रखने वालों ने भी कुछ ना कुछ तो सोचा ही होगा। चलिए खैर, हम कुकरी कर रहे थे साहब, तो अभी मैं आपको सिखाता हूं मटर पनीर बनाना। ये सारा सामान हट गया यहां से। अब आप लीजिए स्वादानुसार पानी। ये हमने लिया है स्वादानुसार पानी और इसमें हम डालेंगे बहुत ही सुंदर खूबसूरत दिखता हुआ स्वादानुसार मटर। ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसमें हम डालेंगे मटर। ये देखिए झर्र से गिरा जा रहा है। अब जब ये उबलने लगे, जब खूबसूरत सी उबाल आने लगे, तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे पनीर। अरे पनीर देना जरा।
घर पे पनीर नहीं है।
आ, खैर आ, यही मैं आपको बनाना सिखाने वाला था एक्चुअली, कि ऐसी जब सिचुएशन हो और घर में पनीर नहीं हो तो आपको करना क्या है। उसके बाद आपको इस सामान में से मटर को छान के निकाल देना है। अब जो आपका स्वादानुसार पानी बचा है, इस स्वादानुसार पानी में स्वादानुसार शक्कर मिलाएं, स्वादानुसार दूध मिलाएं और स्वादानुसार चाय पत्ती मिलाएं। जब ये सब मिला मिला के आप इसको अच्छे से पकाएंगे तो बनेगी एक बहुत ही खूबसूरत स्वादिष्ट मटर वाले फ्लेवर की चाय। और उसको खाने, उसको पीते समय आपके साथ साथ में रहेगा आपका मटर जो पहले से उबला हुआ था। आपको सिर्फ इतना करना है कि उसमें थोड़ा नमक, थोड़ा मिर्ची और थोड़ा प्याज डालना है। तो आज मैं आपको एक और चीज बनाना सिखाऊंगा जिसे हम बोलते हैं सामान्य भाषा में चाय यानी टी। देखिए ये कई प्रकार की होती है, गर्म होती है, ठंडी होती है, और जब बहुत ठंडी होती है तो उसको आइस टी कहते हैं। अब आइस टी बनाने के लिए क्या करना है, आपकी जो कल की बची हुई चाय फ्रिज में रखी हुई है उसे आप फ्रिज में से निकाल के लाइए और उसके बाद उसमें डालिए खूब सारा बर्फ ताकि वो और ठंडी हो जाए। और इसमें आप डालिए लेमन यानी नींबू। अगर आपके पास ये फ्रूट नहीं हो तो कोई खास प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको किसी भी फ्रूट से रिप्लेस कर सकते हैं जैसे कटहल। इसमें आपको और डालना है पुदीना यानी मिंट लीव्स। अगर ये लीफ आपके पास नहीं हो तो आप इसे स्वाद अनुसार किसी दूसरी लीफ से रिप्लेस कर सकते हैं जैसे नीम की पत्ती। जब ये चाय बन जाए ये सब डालने के बाद, तो उसके कभी-कभी ऐसा भी होता है। यही, यही मैं आपको एक्चुअली बताना चाहता था कि कई बार इस चाय का दूध फट जाता है। अगर इसका दूध फट जाए तो एक पतले कपड़े से इसको छान लें। छानने के बाद दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। आपके पास जो बचेगा वो रहेगा पनीर, और वो भी चाय के फ्लेवर का पनीर। आप बताइए, ऐसा फ्लेवर का पनीर आपने कभी जीवन में खाया है? देखिए, इसीलिए ऐसे शानदार chef से आप अगर डील करेंगे और मेरे वीडियोस देखेंगे तो आपको एक से एक बढ़िया डिशेस बनाना सिखाऊँगा। <laughs> तो देख लिया आपने Bollywood Prasad का रसोड़ा, कैसा लगा आपको? खैर, मेरी तो यहाँ कभी भी कुछ खाने की हिम्मत नहीं है, लेकिन अगर आपकी हिम्मत हो तो आपको जरूर इनके रसोड़ा में दोबारा ले चलूँगा। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, आप सपोर्ट करेंगे तभी बात आगे बढ़ेगी। और सब्सक्राइब करने के बाद नीचे बेल बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन वक्त पे मिले।